Success Campus, आपकी सफलता हमारा संकल्प। गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज भी मेरे पास कुछ नए और ताज़े Current Affairs के क्वेश्चंस हैं, तो देर न करके देखते हैं आज का पहला सवाल क्या है। आपदा न्यूनीकरण के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस विश्व स्तर पर कब मनाया जाता है? International Day for Disaster Reduction is observed globally on. हमारे ऑप्शंस हैं tenth October, thirteenth October, eleventh October, twelfth October. हमारा आंसर है थर्टीन्थ अक्टूबर। संयुक्त राष्ट्र द्वारा हर साल तेरह अक्टूबर को विश्व स्तर पर International Day for Disaster Reduction यानी अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस मनाया जाता है। यह दिन जोखिम जागरूकता और आपदा में कमी की वैश्विक संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए मनाया जाता है और साथ ही इसे दुनिया भर के लोग और समुदाय आपदाओं के अपने जोखिम को किस प्रकार कम कर रहे हैं और कैसे अपने सामने आने वाले खतरों के बारे में जागरूकता बढ़ाने वालों को चिन्हित करने के लिए भी मनाया जाता है। इस वर्ष का अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस समग्र शासन से संबंधित में है। आप बचाए गए जीवन से अच्छे आपदा जोखिम शासन को माप सकते हैं, आपदा प्रभावित लोगों की संख्या में कमी और आर्थिक नुकसान को कम कर सकते हैं। कोविड नाइन्टीन और जलवायु आपातकाल बता रहे हैं कि हमें जनता की भलाई के लिए वैज्ञानिक प्रमाणों पर काम करने वाला एक स्पष्ट दृष्टि, योजना और सक्षम सशक्त संस्थाओं की आवश्यकता है। इस दिन का इतिहास। संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा जोखिम जागरूकता और आपदा में कमी की वैश्विक संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए किए गए आह्वान के बाद से 1989 में अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस मनाए जाने की शुरुआत की गई थी। अगला सवाल, किस राज्य के सीएम ने जगन्नाथ विद्या कनुका स्कीम शुरू की? Which state CM launched Jagannath Vidya Kanuka scheme? हमारे ऑप्शंस है आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब। हमारा आंसर है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगन मोहन रेड्डी ने राज्य के गरीब बच्चों को स्कूल किट वितरित करने के लिए जगन्नाथ विद्या कनुका नामक एक नई योजना की शुरुआत की है। इस योजना के लिए राज्य लगभग 650 करोड़ रुपए खर्च करेगा। योजना के तहत राज्य भर में बयालीस लाख चौंतीस हजार तीन सौ बाईस किट वितरित किए जाएंगे।
इस योजना के तहत पूरे राज्य में कक्षा एक से दस तक के सरकारी स्कूलों के छात्रों को स्कूल किट या विद्या कनुका दिए जाएँगे, जिसमें तीन जोड़ी यूनिफॉर्म, एक जोड़ी जूते, दो जोड़ी मोजे, एक बेल्ट, पाठ्य पुस्तकों का एक सेट, नोटबुक और एक स्कूल बैग होगा। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं वाई एस जगन मोहन रेड्डी और राज्यपाल है विश्वभूषण हरिचंदन। अगला सवाल, कौन सा राज्य देश का पहला हर घर जल राज्य बन गया है? Which state has become the first Har Ghar Jal state in the country? हमारे ऑप्शंस हैं अरुणाचल प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, गोवा। हमारा आंसर है गोवा। जल शक्ति मंत्रालय द्वारा उपलब्ध कराए गए आंकड़ों के अनुसार गोवा देश का पहला हर घर जल वाला राज्य बन गया है, जहां हर ग्रामीण घर में नल का कनेक्शन पहुंचाया जा चुका है। राज्य ने राज्य की सभी एक सौ इक्यानवे ग्राम पंचायतों में दो लाख तीस हजार ग्रामीण परिवारों को नल का कनेक्शन प्रदान किया। उत्तरी गोवा के एक लाख पैंसठ हजार ग्रामीण परिवारों और दक्षिण गोवा के 98,000 ग्रामीण घरों को पूरी तरह से नल कनेक्शन के माध्यम से सुनिश्चित पाइप आपूर्ति की गई है। गोवा की उपलब्धि अन्य राज्यों के लिए एक उदाहरण है कि किस प्रकार विशेष रूप से कोविड 19 महामारी के समय में प्रत्येक ग्रामीण घर तक नल कनेक्शन पहुंचाया गया है। गोवा की राजधानी पणजी, गोवा के राज्यपाल है भगत सिंह कोश्यारी और मुख्यमंत्री है प्रमोद सावंत। अगला सवाल, किस राज्य सरकार ने वृक्ष प्रत्यारोपण नीति को मंजूरी दी है? Which state government approved tree transplantation policy? हमारे ऑप्शंस है पंजाब, जम्मू एंड कश्मीर, दिल्ली, झारखंड। हमारा आंसर है दिल्ली। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली को स्वच्छ और हरित बनाने के लिए पेड़ों को संरक्षित रखने के लिए भारत की अपनी तरह की पहली ट्री ट्रांसप्लांटेशन पॉलिसी यानी वृक्ष प्रत्यारोपण पॉलिसी को मंजूरी दी है। इस पॉलिसी के अंतर्गत जिन पेड़ों को अभी तक किसी निर्माण अथवा अन्य विकास परियोजनाओं के कारण काटना पड़ता है, अब उन्हें काटा नहीं जाएगा, बल्कि उन्हें उखाड़ कर कहीं और प्रत्यारोपित किया जाएगा। इस पॉलिसी की विशेषताएं।
किसी भी निर्माण या विकास परियोजना के लिए गिराए जाने वाले पेड़ों की कुल संख्या को कम से कम 80 प्रतिशत अन्य स्थान पर प्रत्यारोपित किया जाना चाहिए। इसके अलावा प्रत्यारोपण एजेंसी को यह सुनिश्चित करना होगा कि 80 प्रतिशत प्रत्यारोपित पेड़ जीवित रहे, क्योंकि इन शर्तों को पूरा करने के बाद ही भुगतान किया जाएगा। इसके अतिरिक्त प्रत्येक पेड़ के लिए 10 पौधों का वृक्षारोपण किया जाना चालू रहेगा, जैसा कि वर्तमान में किया जा रहा है। हालाँकि यह पॉलिसी 10 या उससे कम पेड़ों को गिराने पर लागू नहीं होगी। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और यहाँ के राज्यपाल है अनिल बैजल। सवाल, एक दिन के लिए फिनलैंड का पीएम कौन बनता है? Who became Finland's PM post for a day? हमारे ऑप्शंस हैं औरो नडाल, आवामूटो, अमारा, इनमें से कोई नहीं। हमारा आंसर है एवामूटो। संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस के अवसर पर 16 साल की एवा मूटो ने लैंगिक समानता के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए 7 अक्टूबर 2020 को एक दिन के लिए फिनलैंड के प्रधानमंत्री का पद संभाला। यह गर्ल्स टेक ओवर कार्यक्रम के भाग के रूप में किया गया था। मूटो दक्षिण फिनलैंड के छोटे से गांव वैक्सी की रहने वाली है। फिनलैंड के प्रधानमंत्री है सना मारिन, राजधानी है हेलसिंकी और यहाँ की करेंसी है यूरो। राजमाता विजया राजे सिंधिया की जन्म शताब्दी को चिन्हित करने के लिए सौ रुपये का स्मारक सिक्का किसने जारी किया है? Who has released a commemorative coin of rupees 100 to mark the birth centenary of Rajmata Vijaya Raje Scindia? हमारे ऑप्शंस हैं उर्जित पटेल, निर्मला सीतारमन, नरेंद्र मोदी, इनमें से कोई नहीं। हमारा आंसर है नरेंद्र मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक आभासी समारोह के माध्यम से सत्तारूढ़ भाजपा के संस्थापक सदस्यों ने शामिल राजमाता विजया राजे सिंधिया की जन्म शताब्दी को चिन्हित करने के लिए सौ रुपये का विशेष स्मारक सिक्का जारी किया है। इस विशेष सिक्के का वित्त मंत्रालय द्वारा खनन किया गया है। विजया राजे सिंधिया, जिन्होंने अपना जीवन गरीब लोगों को समर्पित किया, वे ग्वालियर की राजमाता नाम से भी जानी जाती है। अगला सवाल, कौन सा राज्य पूरी तरह से डिजिटल उच्च तकनीक कक्षाओं के लिए पहला राज्य बन गया है? Which state became first state to have completely digital high-tech classroom? हमारे ऑप्शन है तमिलनाडु, महाराष्ट्र, चेन्नई, केरला। हमारा आंसर है केरला। केरल के मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन ने राज्य के सार्वजनिक शिक्षा क्षेत्र को पूरी तरह से डिजिटल होने की घोषणा की है, जिसके बाद केरल देश का पहला ऐसा राज्य बन गया है जिसके सभी पब्लिक स्कूलों की कक्षाएँ उन्नत तकनीक से लैस है। Kerala infrastructure and technology for education द्वारा Kerala infrastructure investment fund board की वित्तीय सहायता से उच्च तकनीक कक्षा परियोजना को लागू किया गया है। इन कक्षाओं की हाईटेक बनाने के, के लिए सांसद और विधायक निधि, स्थानीय स्वसरकारी संस्था के फंड का भी उपयोग किया गया है। अब जानते हैं हाईटेक क्लास परियोजना के बारे में। यह कार्यक्रम 5 जुलाई 2019 को शुरू किया गया था। स्मार्ट क्लास प्रोजेक्टर के लिए 16,027 स्कूल में तीन दशमलव चौहत्तर लाख से अधिक डिजिटल उपकरण वितरित किए गए थे। पहले चरण में चार हज़ार सात सौ बावन सरकारी और सहायता प्राप्त उच्च विद्यालयों और उच्चतर माध्यमिक विद्यालयों के कक्षा में आठ से बारह तक के पैंतालीस हज़ार हाईटेक कक्षाओं को तैयार किया गया था। यह परियोजना 21 जनवरी 2018 को शुरू की गई थी। इसके अलावा कक्षा एक से सात के लिए ग्यारह हज़ार दो सौ पचहत्तर प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालयों में उच्च तकनीक प्रयोगशालाएँ शुरू की गई थी। केरल के मुख्यमंत्री हैं पिनाराई विजयन और राज्यपाल हैं आरिफ मोहम्मद खान। अगला सवाल, किस राज्य सरकार ने मोबाइल जल परीक्षण प्रयोगशालाओं की शुरुआत की? Which state government launched mobile water testing labs? हमारे ऑप्शंस है तमिलनाडु, महाराष्ट्र, पंजाब, हरियाणा। हमारा आंसर है हरियाणा। हरियाणा सरकार ने हाल ही में पूरी तरह से मल्टी पैरामीटर प्रणाली से लैस एक mobile water testing laboratory van को हरी झंडी दिखाई है, जिसमें पानी की गुणवत्ता की जांच करने के लिए विश्लेषक, सेंसर, जांच और उपकरण लगाए गए हैं।
हरियाणा में पानी की गुणवत्ता मुख्य रूप से टोटल डिसॉल्व्ड सॉलिड यानी टीडीएस, फ्लोराइड, नाइट्रेट, आयरन और क्षारीयता जैसे घटकों से प्रभावित होती है। यह पहल कार्यक्रम जल जीवन मिशन के तहत युद्ध स्तर पर किया जा रहा है, जिसका उद्देश्य 2024 तक ग्रामीण घरों में नल का पानी पहुंचाना है और जल गुणवत्ता निगरानी और पर बहुत ध्यान देना है। अब जानते हैं mobile water testing laboratory van के बारे में। यह mobile water testing lab location tracking के लिए जीपीएस इनेबल्ड है। जांच किया गया नमूना डेटा को पावर बैकअप के साथ जीपीआरएस या 3G connectivity के माध्यम से एक केंद्रीकृत सार्वजनिक स्वास्थ्य इंजीनियरिंग विभाग सर्वर्स में प्रेषित किया जा सकता है। यह एक वेब आधारित सुरक्षित केंद्रीय सर्वर पर सीधे परिणाम भेजने की क्षमता वाले स्मार्टफोन या समान डिवाइस के माध्यम से साइट पर रिकॉर्डिंग और परिणामों की रिपोर्टिंग भी प्रदान करता है। इस मोबाइल वैन में पूरी तरह से स्वचालित सेंसर आधारित विश्लेषण है, जो केंद्रीय रूप से कमांड किए गए सॉफ्टवेयर द्वारा नियंत्रित किया जाता है। मोबाइल लैब में एलईडी डिस्प्ले यूनिट विश्लेषण के तुरंत बाद परिणामों का एक त्वरित प्रदर्शन देता है। लैब पानी के नमूनों की पीएच, क्षारीयता, टीडीएस, कठोरता, अवशिष्ट क्लोरीन, जस्ता, नाइट्रेट, फ्लोराइड, टर्बिडिटी और सूक्ष्म जैविक परीक्षण जैसे विभिन्न जल गुणवत्ता मापदंडों को मापने में सक्षम है। यह साइट पर मौके पर पानी की गुणवत्ता की समस्या को जल्द ही पहचानने में मदद करेगा। अब बढ़ते हैं झारखंड Current Affairs की तरफ। राज्य के अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री हाजी हुसैन अंसारी का हाल ही में निधन हो गया। वे किस विधानसभा क्षेत्र से निर्वाचित हुए थे? हमारे ऑप्शंस हैं बेरमो, दुमका, मधुपुर, देवघर। हमारा आंसर है मधुपुर। हाल ही में रांची के अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री हाजी हुसैन अंसारी का कोरोना की वजह से निधन हो गया। वे देवघर जिले के मधुपुर विधानसभा क्षेत्र से विधायक चुने गए थे। वे झारखंड मुक्ति मोर्चा पार्टी से जुड़े हुए थे। उन्होंने अपने राजनीतिक जीवन कांग्रेस पार्टी के साथ शुरुआत की थी।
हाजी हुसैन अंसारी राज्य के पहले मुस्लिम समुदाय से मंत्री बनने वाले विधायक थे। हाजी हुसैन अंसारी मधुपुर विधानसभा क्षेत्र से वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे, दो हज़ार, दो हज़ार नौ और 2019 में विधायक चुने गए थे। उन्होंने वर्ष 2004 में विपक्षी नेता के तौर पर भी अपनी भूमिका निभाई थी। अगला सवाल, राज्य के कितने जिलों में स्टेमी यानी ST elevation myocardial infarction India कार्यक्रम की शुरुआत की गई है? हमारे ऑप्शंस हैं पाँच, छः, दस, पंद्रह। हमारा आंसर है छः। स्टेमी इंडिया की शुरुआत राज्य के छह जिलों में की गई है। यह जिले हैं रांची, हजारीबाग, खूंटी, गुमला, लोहरदगा एवं रामगढ़। बाद में राज्य के अन्य जिलों में भी यह सुविधा शुरू की जाएगी। स्टेमी क्या है? स्टेमी केयर प्रोजेक्ट के तहत कोई भी मरीज जैसे ही एंबुलेंस में चढ़ेगा उसकी ईसीजी होगी। वो ईसीजी क्लाउड स्टोरेज के माध्यम से रिम्स के हब सेंटर में पहुंचेगी। हब सेंटर में बैठा ट्रांसक्रिप्शनिस्ट उसे संबंधित विशेषज्ञ को भेजकर प्राप्त दिशा निर्देशों को एंबुलेंस के टेक्नीशियन को भेजेगा, फिर इलाज शुरू होगा। आज का आखिरी सवाल, हाल ही में झारखंड के किस मार्शल आर्ट कोच को जूनियर टाइगर ली की उपाधि प्रदान की गई है? हमारे ऑप्शंस हैं प्रमोद पाठक, रविंद्र तिवारी, धर्मेंद्र तिवारी, अंकित तिर्की। हमारा आंसर है प्रमोद पाठक। झारखंड राज्य के पतरातू निवासी मार्शल आर्ट प्रशिक्षक प्रमोद पाठक को जूनियर टाइगर ली की उपाधि प्रदान की गई है। मार्शल आर्ट में इनकी उपलब्धियों को देखते हुए यह खिताब वर्ल्ड मार्शल आर्ट फेडरेशन की ओर से दी गई है। प्रमोद पाठक 25 सेकंड में 23 हॉकी स्टिक अपने शरीर पर जुड़वाने के लिए Limca book of world record में नाम दर्ज करा चुके हैं। उन्हें थाईलैंड से ब्लैक बेल्ट तृतीय डान और वर्ल्ड मार्शल आर्ट फेडरेशन की ओर से ब्लैक बेल्ट पांचवी डान की उपाधि भी प्राप्त है। उन्होंने कई राष्ट्र, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं में पदक भी जीते हैं। आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और नए और इंटरेस्टिंग Current Affairs के क्वेश्चंस के साथ। Current Affairs के PDF File आपको हमारे website और Telegram channel पर मिल जाएंगे, जिसके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। तब तक के लिए take care and bye bye.